नमस्कार दोस्तों, Bajrang news point YouTube channel में आपका स्वागत है। देश के सभी राज्यों के मौसम की सही और सटीक जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। आपका अपना चैनल है जहां पे आपको मौसम की सही जानकारी सबसे पहले दी जाती है। इन राज्यों में अगले दो दिनों तक आंधी तूफान बारिश का अलर्ट जारी, जाने आपके राज्य में कैसा रहेगा मौसम। पिछले दो दिनों से लगातार देश के कई राज्यों में आंधी तूफान बारिश का दौर देखने को मिला है और अभी भारतीय मौसम विभाग ने देश के कई राज्यों में तेज आंधी तूफान और बारिश को देखते हुए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। 15 से 18 अप्रैल के बीच कई राज्यों में 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज आंधी तूफान और बारिश की आशंका है। 18 अप्रैल को एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो जाएगा, जिसकी वजह से मौसम में बड़ा परिवर्तन आएगा। मौसम विभाग ने अगले पाँच दिनों के लिए तटीय क्षेत्रों में हीट वेव की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग ने कहा कि अगले 48 घंटों के लिए उत्तर पश्चिमी भारत के कुछ हिस्सों में बारिश जारी रह सकती है। आईएमडी के मुताबिक पूर्वोत्तर राजस्थान में एक चक्रवाती परिसंचरण अरब सागर से बढ़ी हुई नमी के साथ आगे बढ़ रहा है। 15 अप्रैल की रात्रि से उत्तर पश्चिमी भारत में प्रवेश करने की संभावना है। इस कारण मौसम में बड़ा बदलाव हो सकता है। इसके अलावा 18 अप्रैल को एक नया पश्चिमी विक्षोभ भी सक्रिय हो जाएगा। मौसम विभाग के मुताबिक आज देश के कई राज्यों में बादल छाए रहेंगे। कहीं कहीं पर 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी और हल्की बारिश की आशंका है। इस दौरान कुछ स्थानों पर बिजली भी गिर सकती है। हिमाचल प्रदेश के अधिकांश स्थानों पर 16 अप्रैल तक हल्की से मध्यम और कहीं कहीं पर तेज आंधी बारिश का दौर जारी रहेगा। मौसम विभाग के मुताबिक 15 अप्रैल और 16 अप्रैल को कई इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। इधर राजधानी दिल्ली, हरियाणा, चंडीगढ़, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में हल्की बारिश के साथ कई स्थानों पर आंधी तूफान आने की आशंका है। मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी और पूर्वी मध्य प्रदेश में आज और कल अलग अलग स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा, गरज के साथ बिजली गिरने और कई स्थानों पर ओलावृष्टि की संभावना है। मौसम विभाग ने पाँच दिनों के दौरान तटीय ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, पाडुचेरी, केरल, माहे, कोंकण, गोवा विभिन्न क्षेत्रों में गर्म और आर्द्र मौसम रहने की संभावना जताई है। कई इलाकों में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी चलने और बारिश की आशंका जाहिर की गई है। भारतीय मौसम विभाग की माने तो देश के कई राज्यों के मौसम में अगले दो से तीन दिनों के दौरान बड़ा परिवर्तन आने वाला है। दिल्ली, यूपी समेत कई राज्यों में अगले दो से तीन दिनों के दौरान काली पीली आंधी और बारिश की आशंका है। देश के कई राज्यों में बारिश का दौर चल रहा है। इसे लेकर आईएमडी ने पहले भी अलर्ट जारी किया था। वहीं आज भी आईएमडी ने देश के कई हिस्सों में बारिश को लेकर आशंका जताई है। मौसम विभाग की माने तो उत्तर पश्चिमी भारत में चल रही बारिश का दौर अगले 24 से 48 घंटे तक चलता रहेगा। इससे राहत 16 अप्रैल को मिलेगी। मौसम विभाग की माने तो अगले 48 घंटों तक पश्चिमी उत्तर भारत में बारिश का दौर जारी रहेगा। मौसम विभाग ने बताया कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ओलावृष्टि भी हो सकती है। मौसम विभाग ने कहा कि ललितपुर, झांसी में ओलावृष्टि की आशंका है। वहीं मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में ओलावृष्टि की चेतावनी भी जारी की गई है।
साथ ही राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, जम्मू, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में मध्यम से तीव्र गति के तूफान देखने को मिलेंगे। मौसम विभाग ने बताया कि बीते दिन राजस्थान में बिजली गिरी, जिसकी वजह से कई जगहों पर काफ़ी नुकसान भी पहुंचा। इसके अलावा मौसम विभाग ने कहा कि अगले दो दिनों तक हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर में भारी बारिश व बर्फबारी की संभावना है। वहीं पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, चंडीगढ़ में हल्की बारिश के आसार बन सकते हैं। साथ ही अगले चौबीस घंटे तक हिमाचल प्रदेश, जम्मू और उत्तराखंड में कई जगहों पर ओलावृष्टि के साथ बारिश का दौर जारी रह सकता है, जिसे देखते हुए भारतीय मौसम विभाग ने येलो एवं ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो मंगलवार को देश के कई राज्यों में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी तूफान और बारिश की आशंका है। मौसम विभाग ने कहा कि अगले 24 घंटे में दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हल्की बारिश और तेज आंधी चलने की आशंका है। मौसम विभाग ने कहा कि ओलावृष्टि राजस्थान, मध्य प्रदेश, पंजाब और हरियाणा में ओलावृष्टि की चेतावनी है। वहीं पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में बारिश की तीव्रता कल भी कम होने की आशंका है। वहीं पूर्वोत्तर भारत के अन्य राज्यों की बात करें तो सिक्किम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम में कई जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश का दौर जारी रह सकता है। अब बात कर लेते हैं देश के कौन कौन से राज्यों में चेतावनी है, कहाँ कहाँ पर कैसा रहेगा मौसम। तो इस वीडियो में आपको आगे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, बिहार, झारखंड एक एक जिले की जानकारी मिलेगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा। बात करें अगर मध्य प्रदेश के मौसम की, मौसम विभाग की बड़ी चेतावनी, तेज हवा के साथ इन जिलों में होगी बारिश, ओले पड़ेंगे। रविवार की सुबह भोपाल में मौसम साफ हो गया। सोमवार को भी मौसम साफ रहा, लेकिन मंगलवार को कई जगहों पर तेज आंधी तूफान के साथ बारिश की आशंका है। राज्य के पूर्वी जिलों में बारिश होगी। शहडोल, उमरिया, डिंडोरी, कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, मंडला, बालाघाट और सागर जिलों के लिए गरज और तेज हवाओं की चेतावनी जारी की गई है। विदिशा, रायसेन, राजगढ़, बैतूल, शाजापुर, सिंगरौली, सीधी, रीवा, मऊगंज, सतना, मैहर, अनूपपुर, छिंदवाड़ा, पांढुर्णा, दमोह, छतरपुर और टीकमगढ़ जिलों के लिए गरज, धूल भरी आंधी और तेज हवाओं की चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश के कई इलाकों में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी चलने और बारिश की आशंका जाहिर की जा रही है। भारतीय मौसम विभाग ने इन जिलों में जारी की है चेतावनी। सोमवार और मंगलवार को बदलते मौसम का असर प्रदेश के भिंड, बैतूल, छिंदवाड़ा, दतिया, विदिशा, पांढुर्णा, रायसेन, अनूपपुर, जबलपुर, बैतूल, डिंडोरी, मंडला और बालाघाट जिलों में दिखाई देगा। इन जिलों में गरज चमक के साथ हल्की बारिश और साथ ही तेज हवाएं चलेंगी। मौसम विभाग के मुताबिक रायसेन, छिंदवाड़ा, बालाघाट, विदिशा विदिशा, बैतूल, अनूपपुर जिलों में हल्की बारिश की संभावना है। वहीं कई जिलों में तापमान में बढ़ोतरी भी दर्ज की जा सकती है और कई इलाकों में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी तूफान भी हो सकता है। बात करें अगर राजस्थान के मौसम की, आंधी बारिश से राजस्थान वासियों को राहत नहीं मिलेगी। कई जिलों में अभी भी आंधी तूफान का दौर रहेगा जारी। बीते रविवार को राजस्थान के कई हिस्सों में पूरे दिन बादलों की आवाजाही बनी रही। वहीं आज सोमवार को भी राजस्थान के उदयपुर, बीकानेर, जोधपुर, भरतपुर और अजमेर संभाग के कई हिस्सों में हल्की बारिश के साथ आंधी तूफान आने की आशंका है। मौसम विभाग के मुताबिक इन संभागों में तेज हवाएं चलेंगी। वहीं आगामी 16 से 17 अप्रैल की बात करें तो एक बार फिर मौसम साफ हो जाएगा, लेकिन 18 और 19 अप्रैल को एक्टिव होगा मौसम, जिसके चलते कई जगहों पर तेज अंधड़ के साथ बारिश होगी। राजस्थान में एक के बाद एक एक्टिव हो रहे पश्चिमी विक्षोभ के असर के चलते कई जगहों पर आंधी बारिश का दौर जारी रहेगा, तो वहीं कई जगहों पर तेज अंधड़ की संभावना बनी हुई है। बात करें अगर उत्तर प्रदेश के मौसम की तो उत्तर प्रदेश में आज और कल कई जगहों पर हल्की बारिश की आशंका है, लेकिन उसके बाद उत्तर प्रदेश में गर्मी का सितम शुरू हो जाएगा। मौसम विभाग की माने तो पश्चिमी यूपी के कई इलाकों में बारिश के साथ ओले गिर सकते हैं। उत्तर प्रदेश के झांसी, जालौन, हमीरपुर, औरैया, पश्चिमी यूपी के मैनपुरी, फिरोजाबाद, आगरा, मेरठ, सहारनपुर, झांसी, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्जापुर मंडल में बारिश की संभावना है। वहीं अलीगढ़, कानपुर, लखनऊ, आजमगढ़, अयोध्या मंडल में भी हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। कई जगहों पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी तूफान चल सकता है। वहीं भारतीय मौसम विभाग की माने तो आने वाले 24 से 48 घंटे के दौरान बिहार, झारखंड और छत्तीसगढ़ के कई इलाकों में भी हल्की बारिश की संभावना है। कई जगहों पर 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज आंधी चलने और हल्की बारिश की संभावना को देखते हुए मौसम विभाग ने येलो एवं ऑरेंज अलर्ट भी जारी कर दिया है। बिहार के पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सिंहभूम और आसपास के कई इलाकों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज आंधी चलेगी और बारिश का दौर जारी होगा। कई जगहों पर ओले भी गिर सकते हैं। तो यह अभी तक आज देश भर के मौसम की ताज़ा बुलेटिन है। आपके राज्य का मौसम कैसा रहा आप कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर आप जरूर कर दें। धन्यवाद।